हेलो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है। आज मैं आपको सरसों की PIONEER 45S46 variety के बारे में बताऊंगा। मैंने यह वैरायटी एक नवंबर को लगाई थी। चलो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह PIONEER की 45S46 variety है जो कि मैंने एक नवंबर को लगाई थी। मार्केट में सरसों की बहुत सी वैरायटियाँ उपलब्ध है, जैसे PIONEER 45S46, PIONEER 45S42, PIONEER 45S42, RS तीस और भी बहुत वैरायटियाँ उपलब्ध है, लेकिन यह वैरायटी PIONEER 45S46 है जो कि आप देख सकते हो। सबसे पहले हम इसमें एक खेत का चुनाव करते हैं, उसके बाद हम उस खेत की मिट्टी की जांच करवाते हैं, जिसे हम सॉइल हेल्थ कार्ड या मृदा स्वास्थ्य कार्ड भी कहते हैं, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मिट्टी में किन किन पोषक तत्वों की कमी है। उसी के अनुरूप हम खाद का प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम गोबर की खाद का इस्तेमाल करते हैं तो एक एकड़ के लिए छः से आठ ट्रॉली पर्याप्त रहता है। अगर हम रासायनिक खाद का इस्तेमाल करते हैं तो सरसों के खेत के लिए पचास किलो डीपी और दस किलो सुपर, बीस किलो पोटास पर्याप्त रहता है। आप खाद का चुनाव अपनी मिट्टी की जांच के अनुसार भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने खेत की सिंचाई कर दी थी। ज़मीन के बत्तर आते ही उसे ट्रैक्टर की सहायता से जुताई कर उसको कल्टीवेटर सहायता से समतल कर दिया। उसके बाद बीज का चयन, मैंने यहाँ PIONEER की 45S46 variety का बीज का चुनाव किया था। बीज का उपचार, अगर आप PIONEER 45S46 variety को उपचार करते हो तो बेहतर रहता है। मैंने इस PIONEER 45S46 variety को राइजोबियम कल्चर से उपचार किया था। इसके उपचार करने से बीज का अंकुरण है वो सौ परसेंट लगभग हो जाता है। आप बीज व खाद की बुआई एक साथ कर सकते हो। PIONEER 45S46 का बीज एक एकड़ के लिए एक किलो पर्याप्त रहता है। इसमें बीज की बुआई, खाद की बुआई दोनों मशीन की सहायता से एक साथ कर सकते हैं।
बिजाई के बाद आप इसमें पेंडामिलिथियान यानी पीली दवाई का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि खरपतवार की रोकथाम के लिए किया जाता है। तीस से पैंतालीस दिन बाद इसको आपको पहली सिंचाई कर देनी है। सिंचाई के समय मैंने इसमें पचास किलो यूरिया पर एकड़ डाला था। उसकी दूसरी सिंचाई के भी मैंने इसकी एक महीने के बाद फिर कर दी थी, उसमें पचास किलो यूरिया फिर डाला था। इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का कोई स्प्रे नहीं किया गया है। PIONEER 45 S छियालीस वैरायटी की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे PIONEER 45 S छियालीस वैरायटी का जो पौधा होता है उसकी लंबाई अन्य वैरायटियों के मुकाबले कम होती है, लेकिन दूसरा इसका फ़ायदा यह है कि इसमें फुटाव शुरू से हो जाता है और अंत तक चलता है, जिसका पैदावार पर पूरा असर पूरा असर पड़ता है, जिससे पैदावार ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें शुरू से ही फुटाव हो जाता है, जिससे फलियां ज़्यादा बनती है और जिसमें पैदावार में वृद्धि होती है। PIONEER 45 S छियालीस की ये सबसे बड़ी खासियत है, जिसका किसानों को पूरा लाभ मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर कर देना। धन्यवाद।